hey guys, welcome और welcome back to my youtube channel. तो गाइस, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं उत्तराखंड तथा भारत से संबंधित करंट अफेयर के क्वेश्चन, जो कि D.El.Ed एंट्रेंस एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले हैं। आपकी उत्तराखंड D.El.Ed परीक्षा जो है कल 20 मई 2023 के दिन होने वाली है, यानी कि आपके पास केवल आज ही का दिन शेष है। तो आपको लास्ट मोमेंट पे अपने उत्तराखंड और भारत के कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर का रिवीजन कर लेना है, क्योंकि अगर आप अपने इस लास्ट डे में रीजनिंग या फिर मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपका काफ़ी टाइम इसमें चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, फटाफट से आज का हम फाइनल रिवीजन कर लेते हैं और D.El.Ed एंट्रेंस एग्जाम 2023 की ये लास्ट क्लास होने वाली है। तो आई होप आप लोगों की प्रिपरेशन अच्छी तरह हो गई होगी। आपको कल के एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहला प्रश्न हमारे पास है, महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाली खिलाड़ी कौन बनी है? तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर सर्वाधिक विकेट लेने वाली खिलाड़ी पूछा है। ये आपकी नेशनल स्पोर्ट्स से एक करंट अफेयर का क्वेश्चन बना है। इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो होगा शबनीम इस्माइल। अब इनके बारे में जान लेते हैं, क्योंकि हो सकता है कि आपसे नोट के अंदर से भी यहाँ से क्वेश्चन बन जाए, इसीलिए आपके हर क्वेश्चन के आंसर का एक नोट तैयार किया गया है, इसको भी आप ध्यान से देखें। तो देखो, इन्होंने 32 मैचों में 43 विकेट लेकर ये रिकॉर्ड बनाया है और यह साउथ अफ्रीका की रहने वाली हैं। साथ ही सबसे तेज गेंद फेंकने का भी रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है। तो शबनीम इस्माइल का नाम आपको याद रखना है। 80 मील प्रति घंटा की तीव्रता से इन्होंने गेंद फेंकी है, यानी कि 128 किलोमीटर प्रति आवर। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है। अब जो इसकी Pdf फाइल है वो मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगी। अगर आप टेलीग्राम ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी, वहां से आप जुड़ जाइए। और साथ ही D.El.Ed से संबंधित अन्य भी अगर आप वीडियोस देखना चाहते हैं तो अलग से चैनल पर एक प्लेलिस्ट तैयार की गई है D.El.Ed एंट्रेंस 2023 के नाम से, तो आप वहां से जाकर D.El.Ed से संबंधित जितनी भी वीडियोज़ मैंने डाली थी, प्रैक्टिस सेट मैथ के वगैरह, तो वो भी आप वहाँ से देख सकते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन हमको दिया है, हाल ही में पेप्सी ने किसे अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो फ्रेंड्स, ये जो पेप्सी का नया ब्रांड एम्बेसडर बने हैं वो नए नए ही बने हैं, इसलिए आपके पास ऑप्शन है रणवीर सिंह, रणबीर कपूर, अक्षय कुमार, इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा रणवीर सिंह। ठीक है, तो कुछ और यहाँ पर ब्रांड हैं जिनके कि हाल ही में जो है ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं, तो वो भी आपको जान लीजिए। मिंत्रा के बनाए गए हैं रणबीर कपूर को, नवी टेक्नोलॉजी के बनाए गए हैं एम एस धोनी, और पूमा इंडिया के बनाए गए हैं हरमनप्रीत कौर। साथ ही बायजूस के भी आपको पता होने चाहिए लियोनल मेसी। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, एशिया की अब तक की सबसे लंबी साइकिल रेस किस राज्य में आयोजित की गई? तो एशिया की अब तक की सबसे लंबी साइकिल रेस थी ये, जो कि आपकी जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में आयोजित की गई। तो आपका ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। एशिया की अब तक की सबसे लंबी साइकिल रेस कहाँ आयोजित की गई? जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में। ये रेस की गई कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक। कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश है। 5 अगस्त 2019 को ये केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया है। 31 अक्टूबर 2019 से ये प्रभावी हुआ है और उपराज्यपाल यहाँ के हैं मनोज सिन्हा। तो फ्रेंड्स आपको ये सब भी पता होना चाहिए, इसीलिए थोड़ा नोट्स को भी आप ध्यान देना। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिया गया है उत्तराखंड की करंट अफेयर से। इसमें पूछा है कि हाल ही में कौन सा राज्य भारत का पहला सरकारी मदर मिल्क बैंक स्थापित करेगा? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा राज्य उत्तराखंड, जहाँ की नवजात शिशुओं के लिए ऐसे शिशु जिनकी माँ जो है डिलीवरी के वक्त उनका निधन हो जाता है, तो उनके लिए सरकारी मदर मिल्क बैंक जो है उत्तराखंड में स्थापित किए जा रहे हैं ताकि उनका जो है पोषण किया जा सके। ऐसे नवजात शिशुओं के लिए है जिनकी माँ का निधन डिलीवरी के समय हो जाता है। भारत उज्बेकिस्तान प्रशिक्षण अभ्यास डसलिक्स उत्तराखंड में शुरू हुआ। तो यहाँ पर कुछ नोट दिए गए हैं उत्तराखंड से संबंधित। उत्तराखंड में नकल विरोधी कानून लागू हुआ। तो ये करंट अफेयर के कुछ उत्तराखंड से संबंधित क्वेश्चन हैं जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं। एम्स ऋषिकेश ने ड्रोन के जरिए तपेदिक की दवाई पहुंचाने का ट्रायल भी लिया है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने 2025 तक राज्य को नशा मुक्त घोषित करने की घोषणा की है, जो कि मैंने आज आपको मॉर्निंग की ही वीडियो में बताया था कि नशा मुक्ति अभियान के लिए एक कार्टून तैयार किया गया है जिसका नाम है लाटी। तो ये आपको ने मॉर्निंग वाली वीडियो अगर देखी होगी तो उसमें आपने पढ़ा होगा कि लाटी जो है उत्तराखंड में नशा मुक्ति अभियान के लिए बनाया गया एक कार्टून है। तो चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ हमसे क्या पूछा है कि सावित्रीबाई फूले प्रशंसा अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है। ऑप्शन है आपके पास डॉक्टर रानी उपाध्यक्ष, प्रोफेसर डॉक्टर शशि पांडे, ए व बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर इसका है option B professor doctor Shashi Pandey. अब हमें पता होना चाहिए कि प्रोफेसर डॉक्टर शशि पांडे उत्तराखंड में कौन है। तो देखिए डीएसबी परिसर नैनीताल यानी कि कुमाऊं विश्वविद्यालय का तो आपने नाम सुना ही होगा, तो उसमें हिंदी विभाग की सहायक प्रोफेसर हैं। Multi disciplinary international seminar A N college Dumka Jharkhand की ओर से इनको यह अवार्ड मिला है। कौन सा अवार्ड? सावित्रीबाई फूले प्रशंसा अवार्ड 2023 किसे मिला है? प्रोफेसर डॉक्टर शशि पांडे, जो कि कुमाऊं विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग में सहायक प्रोफेसर हैं। ठीक है, तो इस तरह के आपको अवार्ड भी पता होने चाहिए, करंट के अवार्ड आपसे पूछ सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान ने भारत की पहली गिर नस्ल की क्लोन मादा बछड़ा का उत्पादन किया, इसका नाम क्या है?
तो देखिए ऑप्शंस हमारे पास हैं डोली, गंगा, यमुना या फिर दुर्गा। तो करेक्ट आंसर हमारा है ऑप्शन बी गंगा। तो गंगा नाम रखा गया है मादा बछड़ा का, जो कि राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान ने भारत की पहली गिर नस्ल की क्लोन मादा बछड़ा का नाम रखा है। ठीक है, अब इसका एक नोट भी पढ़ लेते हैं। UK livestock development board Dehradun के सहयोग से यह जो है नस्ल पैदा की गई है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर सेवन्थ, किस शहर में पहले इंटरनेशनल क्वांटम कम्युनिकेशन कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया है? ऑप्शन हमारे पास है मुंबई, हैदराबाद, चेन्नई और नई दिल्ली। तो फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि पहला इंटरनेशनल क्वांटम कम्युनिकेशन कॉन्क्लेव जिसका कि आयोजन हुआ है भारत की राजधानी नई दिल्ली में। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। अब फिर से हमें एक उत्तराखंड करंट अफेयर से संबंधित एक क्वेश्चन यहाँ पर नजर आ रहा है, जिसमें पूछा है उत्तराखंड की डॉक्टर माधुरी बर्तवाल को लोक कला और वंदना कटारिया को खेल के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार से अलंकृत किया गया है। एक अन्य महिला भी हैं उत्तराखंड की ही, जिनका नाम है बसंती देवी, इनको किस क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि उत्तराखंड की तीन महिलाएं डॉक्टर माधुरी बर्तवाल, साथ ही बसंती देवी और वंदना कटारिया, इनको अलग-अलग क्षेत्रों में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दो का तो आपको क्षेत्र बता दिया है, माधुरी बर्तवाल का क्षेत्र जो है कला के संबंध में है, वंदना कटारिया का संबंध खेल में है, आपको पता ही होगा। और हमसे पूछा है बसंती देवी का संबंध किस क्षेत्र से है। ऑप्शंस हमें दिए गए हैं जल संरक्षण, चिकित्सा, लोक कला या फिर इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा जल संरक्षण। जल संरक्षण 2022 में इनको पद्मश्री पुरस्कार प्रदान किया गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, हाल ही में लॉन्च फियरलेस गवर्नेंस नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए नई नई पुस्तक है तो करंट अफेयर से इसका क्वेश्चन बना हुआ है और ये पुस्तक है डॉक्टर किरण बेदी द्वारा लिखी गई। तो पुदुचेरी की पूर्व उपराज्यपाल भी रह चुकी हैं और हमारी पहली महिला आईपीएस ऑफिसर भी रह चुकी हैं, जबकि अब ये सेवानिवृत्त हो गई हैं। तो यह पुस्तक पुदुचेरी के उपराज्यपाल के रूप में उन्होंने लिखी थी। डॉक्टर बेदी की लगभग पाँच वर्षों की सेवा और भारतीय पुलिस सेवा में उनके 40 वर्षों पर आधारित है। तो किरण बेदी जी ने ये पुस्तक लिखी थी जो कि उनके अनुभवों को बताती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, वर्ष 2022 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होने वाला है, जिसमें ये पूछा है 2022 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया। ऑप्शन आपके पास है सुश्री सीमा पुनिया, शरद कमल अचंता या फिर प्रणय एच एस या फिर विकास ठाकुर।
तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, शरद कमल अचंता। तो ये कौन है? ये टेबल टेनिस के खिलाड़ी हैं शरद कमल अचंता, जिनको कि वर्ष 2022 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हमने देख लिए हैं D.El.Ed एंट्रेंस एग्जाम के लिए उत्तराखंड और भारत से संबंधित मेन मेन करंट अफेयर के क्वेश्चन, जो कि कल आपको पाँच से छः लगभग क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे इस वीडियो से और प्लस साथ में जो मॉर्निंग में वीडियो मैंने अपलोड की थी। तो फ्रेंड्स, आज का दिन आपके लिए करंट अफेयर के क्वेश्चन का रिवीजन करने के लिए है। साथ ही अगर आप जीके के क्वेश्चन देखना चाहते हो तो उसको भी आप रिवाइज़ कर सकते हो, लेकिन अगर आप लास्ट डे में मैथ या रीजनिंग के क्वेश्चन सॉल्व करने लगोगे तो आपका टाइम बहुत जल्दी जो है बीत जाएगा। तो इसी तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।